Good morning all of you. मैं आज कक्षा दो के लिए हिंदी वन में पाठ सात पढ़ाने जा रही हूँ। इस पाठ का नाम है बोलती गुफा। बच्चों, सबसे पहले मैं आपको गुफा के बारे में बता दूँ। गुफा धरती के भीतर स्थित वह स्थान होता है जिसमें कोई मनुष्य सरलता से प्रवेश कर सके। यह मुख्य रूप से पहाड़ों में होती है और इसमें अंदर जाने का एक ही रास्ता होता है। गुफाएँ दो तरह की होती हैं। प्राकृतिक गुफा। प्राकृतिक गुफा में पहाड़ों में जो गुफाएँ अपने आप बनी हैं, उन्हें प्राकृतिक गुफा कहते हैं। जैसे वैष्णो देवी में मुख्य गुफा ऐसी ही प्राकृतिक गुफा है। दूसरा, मनुष्य द्वारा बनाई गई गुफा। गुफाएँ मनुष्यों द्वारा भी बनाई गई हैं। भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित अजंता और एलोरा की प्रसिद्ध गुफाएँ मनुष्य द्वारा ही बनाई गई हैं। आइए बोलती गुफा की कहानी पढ़ें। किसी जंगल में एक शेर रहता था। शेर भूखा था। पूरा दिन घूमने पर भी उसे कोई शिकार नहीं मिला। उसे एक गुफा दिखाई दी। उसने सोचा कि ज़रूर इस गुफा में कोई जानवर रहता होगा। जब वह गुफा में लौट कर आएगा तो मैं उसे मारकर खा लूँगा। शेर चुपचाप गुफा के भीतर जाकर बैठ गया। भीतर का अर्थ होता है अंदर। वह गुफा एक सियार की थी। सियार गीदड़ को कहते हैं। शाम को सियार आया तो उसे गुफा के बाहर पंजों के निशान दिखाई दिए। निशान का अर्थ होता है चिन्ह। सियार बहुत होशियार था। वह हमेशा चौकन्ना रहता था। चौकन्ना का अर्थ होता है सावधान। उसने ध्यान से निशान देखे। शेर के पंजों के निशान गुफा के भीतर जाते दिखाई दे रहे थे। लौट कर वापस जाने के कोई निशान नहीं थे। सियार समझ गया कि गुफा के अंदर ज़रूर कोई शेर है। सियार चालाक तो था ही। चालाक का अर्थ होता है होशियार।
यह जानने के लिए कि शेर गुफा के भीतर है या नहीं, उसने एक चाल चली। गुफा से थोड़ा दूर खड़े होकर उसने आवाज़ लगाई, ऐ गुफा, मैं आ गया हूँ। सियार की आवाज़ सुनकर गुफा में बैठा शेर खुश हो रहा था। उसको भोजन मिलने वाला था। वह चुपचाप बैठा रहा। अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। सियार ने कुछ देर बाद फिर से कहा, अरे गुफा, आज बोलती क्यों नहीं? तू रोज तो मेरे आने पर मेरा स्वागत करती हुई कहती थी। स्वागत का अर्थ होता है अगवानी। आइए सियार जी, आइए। क्या तू आज किसी से डर रही है? गुफा में से कोई आवाज़ नहीं आई। सियार बोला, ठीक है, तू आज नहीं बोलती तो मैं वापस चला जाता हूँ। गुफा में बैठे शेर ने सोचा कि सचमुच यह गुफा रोज बोलती होगी। आज मुझसे डर कर नहीं बोल रही है। सियार कहीं सचमुच वापस न चला जाए, इसलिए गुफा के बदले मैं ही बोल देता हूँ। आइए सियार जी, आइए। आवाज़ सुनते ही सियार वहाँ से तेज़ी से भाग निकला। वह मुस्कुराते हुए बोला, अरे शेर, आज पहली बार मैंने गुफा को बोलते सुना है। इसके बोलने से ही आज मेरी जान बच गई। तो बच्चों, इस पाठ से हमने क्या सीखा कि बुद्धिमानी से काम लेना चाहिए, मुसीबत को भांपना चाहिए, बिना सोचे विचारे कोई काम नहीं करना चाहिए और अपने जीवन में सावधानी रखना चाहिए। इस पाठ के अभ्यास कार्य मैं अपने जूम क्लास में करवाऊंगी। Thank you.